हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-09 Lesson-5 भारतीय राष्ट्रवाद की बुनियाद पढ़ने वाले हैं। दोस्तों, इससे पहले के जो लेसन थे उसके अंदर में हमने पढ़ा भारतीय राष्ट्रवाद है क्या और अलग-अलग विचारकों के अनुसार भारतीय राष्ट्रवाद किस प्रकार का है, ये हमने जाना। अब हमने भारतीय राष्ट्रवाद तो जान लिया कि भारतीय राष्ट्रवाद होता क्या है। आज के इस वीडियो के अंदर में हम जानेंगे कि भारतीय राष्ट्रवाद की बुनियाद कैसे रखी गई, लोगों के अंदर में कैसे ये आया, ठीक है, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। ये टॉपिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है और मज़ेदार भी है क्योंकि हम इंडिया के बारे में जान रहे हैं और इंडिया के बारे में आसानी से हमें समझ में भी आने वाला है, ठीक है। तो ये इस बात को आप सेलिब्रेट कर सकते हो। नॉर्मली क्या होता है कि हिस्ट्री यार बोरिंग है, ये चीज़ें नहीं समझ में आने वाली है, बट जब हम इंडिया की बात करते हैं ना तो समझ में आएगा। इस लेसन के अंदर में टोटल हमें फाइव टॉपिक्स पढ़ने हैं। टॉपिक्स आपकी स्क्रीन पर कुछ इस तरह के हैं। इन्हीं टॉपिक के बेस पे तीन क्वेश्चन भी इस लेसन में दिए गए हैं जो हम लास्ट में देखेंगे और ये टॉपिक पढ़ने के बाद वो क्लियर भी हो जाएगा। चलिए हम एक एक करके टॉपिक्स को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले कुछ रिक्वेस्ट है आपसे। पहला रिक्वेस्ट ये है कि अपनी नोटबुक लेकर बैठे, बुक्स लेकर बैठे, क्योंकि वीडियो लेक्चर बेस होने वाली है, आपको ध्यान से सुनना पड़ेगा। अगर कुछ चीज़ें नोट करने वाली होती हैं तो आपको नोट करना पड़ेगा। दूसरा रिक्वेस्ट ये है दोस्तों, अगर आपको कहीं पे भी कोई डाउट आता है तो आप डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ से सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिंक दिए हुए हैं। जो भी लिंक पे आप जाना चाहते हो, व्हाट्सअप हो, Telegram हो, Twitter हो, वहाँ पे डायरेक्टली जाके कमेंट कर सकते हैं, पूछ सकते हैं, मैं आपको आंसर वहाँ पे दे दूंगा। और अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। लोकप्रिय विद्रोह की विरासत। अब देखो, लोकप्रिय विद्रोह की विरासत क्या होती है? अगर कोई विद्रोह लोगों के मन में बैठ जाता है, ठीक है, और वो ऐसा हो जाता है कि मुंह से मुंह तक पहुंचता है, मतलब सभी लोगों के मुंह पे है वो विद्रोह का नाम, या फिर कोई भी आंदोलन चल रहा है उसका नाम मुंह पे है, तो क्या बनता है, लोकप्रिय बन जाता है। इसका, इसका एग्जाम्पल अगर मैं दूं तो जब केजरी, केजरीवाल का, दिल्ली के जो सीएम है केजरीवाल, अरविंद केजरीवाल और अन्ना हजारे का जब भ्रष्टाचार के विरोध में आंदोलन हुआ तो ऑलमोस्ट मैंने क्या देखा, पूरे भारत से लोग आए, ठीक है, और बच्चा बच्चा के मुंह पे अन्ना हजारे का नाम था, I am Anna Hazare ऐसा करके, मतलब पूरा नाम था कि अन्ना हजारे। केजरीवाल को तो उस समय जानते भी नहीं थे ज़्यादा लोग, मेनली अन्ना हजारे, ठीक है, नाम था। और वो लोकप्रिय विद्रोह जैसा बना जहाँ पे दिल्ली का तख्ता पलट होता है दोस्तों, ठीक है। ये मैं अभी करंट एग्जाम्पल दे रहा हूँ जिससे आपको समझ में आए। तो जो हमारा राष्ट्रवाद था, भारतीय राष्ट्रवाद था, वो भी एक प्रकार का लोकप्रिय विद्रोह का रूप लेने लगा। तो उसकी विरासत किस प्रकार थी, शुरुआत कैसे हुआ, इसके बारे में आज के इस वीडियो के अंदर में पहला टॉपिक में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। अखिल भारतीय राष्ट्रवाद का जन्म क्यों होता है? तो ब्रिटिश शासन के खिलाफ, ठीक है। ब्रिटिश शासन के खिलाफ क्यों होता है? तो जो ब्रिटिश सरकार थी उसकी जो नीति थी वो शोषणकारी नीति थी, लोगों का उसमें शोषण किया जा रहा था, उसके खिलाफ अखिल भारतीय राष्ट्रवाद का जन्म होता है, जहां पर पूरे भारत के अंदर में राष्ट्रवाद जैसी जो भावना आता है वो फैलाने की कार्य किए जाते हैं। अब मैंने बोला कि अंग्रेजों की नीति क्या थी, शोषणकारी थी। किस प्रकार की नीति थी, कौन कौन सी नीति थी अंग्रेजों की भाई? तो नई भू राजस्व व्यवस्था, ठीक है, नई भू राजस्व व्यवस्था, ठीक है। उसके अंदर में क्या हुआ, लोगों के ऊपर नए तरह के टैक्स लगा दिए गए, भैया ये करोगे तो ये होगा, ऐसा करोगे तो ऐसा होगा, नए तरह के टैक्स लगा दिए गए, जिससे भाई क्या हुआ, अंग्रेजों जो मतलब जो गरीब किसान था ना वो पूरी तरह से टूट गया। दूसरा है कृषि वाणिज्य, ठीक है। अब उनके खरीद फरोख्त पे भी जो मतलब खरीदा जाता था, जैसे जो भी फसल हुआ किस तरह से उसको रेगुलेट करना है, किस तरह से खरीदना है बेचना है, उसके ऊपर में भी कृषि वाणिज्य जैसे रूल लाए गए उनके द्वारा। यहाँ पर आया धन निकासी। फिर धन निकासी में क्या हुआ कि भारत से धन निकाल कर ब्रिटेन लेके जाने लगे, ठीक है, जो भी धन था ना उसको निकाल निकाल के ले जाने लगे। तो इससे साहूकार और राजा जैसे जो बड़े बड़े लोग थे ना वो बड़े इंपैक्ट हुए इससे, ठीक है, वो इसके विद्रोह में उतरे। और फिर भी औद्योगिकरण, जो इंडस्ट्रियलाइजेशन वाले लोग थे, जो धंधे उंधे कर रहे थे, मतलब जिनकी फैक्ट्री थी, बड़ी बड़ी वो चीज़ें थी, वो पूरी तरह से टूटता चला गया। घरेलू उद्योग पूरी तरह से नष्ट होता चला गया अंग्रेजों के कारण से। तो उसके कारण से ऑलमोस्ट पूरे भारत का जो हर एक वर्ग था, हर एक तबका था, वो जागृत हुआ और अंग्रेजों के प्रति आक्रोश लेकर आंदोलन में कूद पड़ा। तो उसके कारण से इसको लोकप्रिय विद्रोह कहते हैं, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे आगे मैं बात करूं दोस्तों तो उन 1750 का टाइम आता है, ठीक है, स्टार्टिंग से मैं बात कर रहा हूं, 1750 का टाइम आता है। 1750 में बंगाल के अंदर में सन्यासी और फकीर विद्रोह होते हैं, ठीक है, सन्यासी और फकीर विद्रोह होते हैं, ठीक है। अब जितने भी मैं विद्रोह का नाम बता रहा हूं ना, इन विद्रोह से अंग्रेजों का कुछ नहीं होता, ठीक है, उनका बाल भी नहीं पकता, इन विद्रोह से कुछ नहीं होता। पर बेनिफिट क्या होता है कि लोगों के अंदर में जन जागृति आती है कि भैया लोग ऐसा हुआ था वहां पे तो हम भी ऐसा कर सकते हैं, ठीक है। लोगों के अंदर में मोटिवेशन आता है इन सब विद्रोह से। अंग्रेजों का कुछ नहीं हुआ इन विद्रोह से, पर लोगों के अंदर में मोटिवेशन आया, लोगों के अंदर में भारतीय राष्ट्रवाद की भावना आई, ठीक है। तो एक एक करके सारे चीजें करते हैं। 1750 में बंगाल के अंदर में सन्यासी और फकीर विद्रोह होता है, ठीक है। 1850 का टाइम आता है फिर भाई, 1850 के अंदर में भागलपुर में संथाल विद्रोह होता है। संथाल विद्रोह के बारे में आपने पढ़ा होगा, ठीक है, संथाल विद्रोह शुरू हो जाता है, ठीक है। उसके बाद अठारह सौ सत्तावन, भाई अठारह सौ सत्तावन को कोई नहीं भूलता। अंग्रेजों के अंदर, ब्रिटेन के अंदर में आज भी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को पढ़ाया जाता है, भारतीय क्रांति को पढ़ाया जाता है, ठीक है। आपको यकीन ना हो तो कभी गूगल कर लेना। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह असफल रहा, ठीक है। पर इसके अंदर में बेनिफिट क्या देखा गया वो मैं बताता हूं आपको। इसके अंदर में राजा, ठीक है, राजा, सैनिक, जो अंग्रेजों के ही सैनिक थे, सैनिक, किसान, जमींदार, मतलब जितना भी वर्ग है ना सबने पार्टिसिपेट किया, ठीक है, सबने पार्टिसिपेट किया। क्यों भाई, राजा क्यों पार्टिसिपेट कर रहा था? तो राजा की जो वो जो अंग्रेजों की जो नीति थी वो शोषणकारी नीति थी, ठीक है। तो इन जैसे वो धन निकासी जैसे कर रहे थे तो राजा का भी तो धन जा रहा था, तो उसके कारण से वो पार्टिसिपेट कर रहा था। सैनिक क्यों पार्टिसिपेट कर रहे थे? तो आपने मंगल पांडे के बारे में सुना होगा, जिसके अंदर में एक राइफल लाया था अंग्रेजों के द्वारा, और उसके अंदर में ये अफवाह फैला दी गई थी कि उस राइफल में गाय और सुअर की चर्बी का उपयोग किया गया है, और जब गोली कारतूस लगाने के लिए करते थे तो उसको पहले मुंह से छीलना पड़ता था। तो जो मुस्लिम लोग थे वो सुअर की चर्बी नहीं, सुअर को टच नहीं कर सकते थे, और गाय को हिंदू लोग पूजा करते थे, तो उसके कारण से दोनों की भावनाएं आहत हो रही थी। उसके कारण से सैनिक भी इस विद्रोह में शामिल हुए। किसान क्यों कर रहे थे भाई? तो किसानों की जमीन हड़पने जैसी नीतियां थी, ठीक है, भू राजस्व जैसी नीतियां थी, अलग अलग तरह के टैक्स लगाए गए, नील की खेती करवाई गई जबरन, तो उसके कारण से भी किसानों के अंदर में आक्रोश था, वो उसमें पार्टिसिपेट किए। जमींदारों के ऊपर में काफी सारे से रेगुलेट किया गया, उनको बंदी बना, मतलब उनके ऊपर पाबंदियां लगाई गई, ठीक है, आ, पैसे उनके मतलब उनके ऊपर रोक लगाई गई, सब चीज़ें की गई, तो उसके कारण से जमींदार भी उसके अंदर में पार्टिसिपेट कर रहा था, उनकी ज़मीनों को हड़पा गया, ठीक है। तो उसके कारण से यहाँ पे क्या देखा गया कि जो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह था सबका विद्रोह बना, वहाँ पे किसी एक स्पेशल वर्ग का विद्रोह नहीं रहा, ठीक है, सबका रहा। यहाँ पे जबरन नील की खेती इसका एक मेन कारण रहा किसानों के लिए, जिसमें वो पार्टिसिपेट किए, ठीक है। किसानों को जो घाटा था वो बहुत ज़्यादा होने लगा, उसके कारण से वो पार्टिसिपेट किए। अब आगे अठारह सौ सत्तावन के बाद आता है, अगला टाइम आता है अठारह सौ उनसठ और अठारह सौ साठ का टाइम पीरियड, ठीक है, अठारह सौ उनसठ और अठारह सौ साठ का। इसके अंदर में क्या होता है, बंगाल के अंदर में किसान विद्रोह शुरू हो जाता है, ठीक है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद जो ईस्ट इंडिया कंपनी होती है वो तो वापस इंग्लैंड चली जाती है, ठीक है, और वहां से रानी का शासन शुरू हो जाता है भारत के अंदर में, क्योंकि रानी ये कहती है कि भैया तुम्हारे बस का नहीं है यहाँ पे राज करना, अब हम राज करेंगे। रानी का शासन शुरू होता है और वहां से वाइसराय सारी चीजें शुरू हो जाती है अलग अलग तरह से, मतलब एक पूरा सिस्टमेटिक ढंग से जिस तरह राज्य चलता है आज के समय में, उस तरीके से वहां पर अठारह सौ सत्तावन के बाद से स्टार्ट हो जाता है। अब अठारह सौ उनसठ और अठारह सौ साठ में क्या होता है, बंगाल के अंदर में किसान विद्रोह शुरू होता है। ईस्ट इंडिया कंपनी का जो आर्थिक शोषण था उसके विरुद्ध में, ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी ने जो आर्थिक शोषण किया था उसको लेकर यहाँ पे किसान विद्रोह शुरू होता है। अठारह सौ तिहत्तर, अठारह सौ तिहत्तर के अंदर में क्या होता है कि कृषक संघ की स्थापना की जाती है। किसानों के जो विरोध होते या किसानों के द्वारा जो उनका शोषण किया जा रहा था उसको रोकने के लिए कृषक संघ की स्थापना की गई, ठीक है, कृषक संघ की स्थापना की गई अठारह सौ तिहत्तर में। अठारह सौ पिचासी के अंदर में जोतदार अधिनियम आया, ठीक है, बंगाल में, उसकी विरोध शुरू कर दिया गया अठारह सौ, अठारह सौ पिचासी में, ठीक है। अठारह सौ पिचासी के अंदर में जोतदार अधिनियम आया, उसका विद्रोह बंगाल के अंदर में शुरू कर दिया गया। साहूकारों के विरुद्ध, मतलब साहूकार जो थे, जो जो ब्याज पे पैसा ऐसा देते थे, उसका सामाजिक बहिष्कार का आंदोलन शुरू हो गया अठारह सौ पिचासी के बाद में, ठीक है, बंगाल के और पूरे भारत के अंदर में, ठीक है। और वो इस तरीके से ये वाला जो लोकप्रिय आंदोलन, समझ में आ रहा है ना आपको कैसे बना लोकप्रिय आंदोलन। यहाँ पे मेनली ये देखा गया कि ये जो आंदोलन था किसी एक वर्ग का नहीं था, एक तबके का नहीं था, इसके अंदर में सभी वर्ग अपना अपना स्वार्थ के लिए लड़ रहे थे। जो राजा था वो अपना धन निकासी को, धन को रोकने के लिए लड़ रहा था, अपनी सत्ता को बचाने के लिए लड़ रहा था। जो किसान था अपनी ज़मीन को बचाने के लिए लड़ रहा था। जो सैनिक था वो अपनी धर्म को बचाने के लिए लड़ रहा था, अपने धर्म के लिए लड़ रहा था, ठीक है। उसी तरह से जो जमींदार था वो अपनी जमींदारी पर था, इन सब चीज़ों को लेकर लड़ रहा था। तो वहाँ पर हर एक तबके का यहाँ पे आंदोलन रहा, इसके कारण इसको लोकप्रिय आंदोलन कहा जाता है, ठीक है, समझ में आता है। अगला हम बात करते हैं, अगला टॉपिक आता है बौद्धिक जागरण। बौद्धिक जागरण क्या होता है? बौद्धिक जागरण का कहने का मतलब ये कि जहां पर लोग बुद्धि से जागृत हुए, ठीक है, जहां पर लोग दिमाग आया, लोगों के अंदर में समझ आई और वो जागृत हुए और वहां पे वो आंदोलन के अंदर में पार्टिसिपेट किया और उसको आंदोलन को आगे बढ़ाया। अब बौद्धिक जागरण है क्या, अब एक तरह से कैसे, तो बौद्धिक जागरण में क्या हुआ, अलग अलग कॉलेजों की स्थापना की गई। अब अंग्रेज भारत के अंदर में आए तो क्या वो अपने साथ अंग्रेजों को थोड़ा लेकर आए थे ज़्यादा, वो थोड़े बहुत लोग थे। अब उनको काम करने के लिए लोग चाहिए तो भारत के ही रखेंगे लोगों को। तो उन्होंने क्या किया, शिक्षा व्यवस्था पर जोर दिया। इसका एग्जाम्पल मैं जब ये चैप्टर की तैयारी कर रहा था तो मैंने ये देखा कि किसी भी कंट्री के लोगों की अगर पीढ़ियों का आपका मेंटेलिटी चेंज करना है, ठीक है, तो आपको उसकी शिक्षा व्यवस्था को मैनेज करना पड़ेगा, ठीक है। आज के शिक्षा व्यवस्था के अंदर में अंग्रेजी जो है, अंग्रेज हैं जो हमारे नस नस में बसे हुए हैं, ठीक है, नस नस में बसे हुए अंग्रेजी। तो उन्होंने क्या किया, शिक्षा व्यवस्था के लिए कई सारे कॉलेजेस की स्थापना करी, जिसमें अठारह सौ सत्रह में अठारह सौ सत्रह में हिंदू कॉलेज की स्थापना होती है, ठीक है, जिसका जिसके कारण से क्या हुआ, अंग्रेजी शिक्षा का प्रसार किया गया। जो अंग्रेजी शिक्षा था उसका प्रसार किया गया। अब लोगों को अंग्रेजी सिखाई गई। अब अंग्रेजी सिखाई गई तो किसी व्यक्ति की अगर ज़रूरत है नौकरी के लिए अंग्रेजों के पास, तो वो डायरेक्टली इंडिया से ही अपॉइंट कर सकता है, कम पैसे में उसको मिल जाएगा और काम भी करेगा, सही अच्छा करेगा, मेहनत वाला बंदा भी होगा। पर अगर वही अगर वो ब्रिटेन से किसी व्यक्ति को मंगाता है इंडिया में कि आओ मुझे नौकरी पे जरूर रखो, नौकरी चाहिए, नौकरी दे रहा हूँ मैं, आज रह लो, तो वो तो एक तो ब्रिटेन से आएगा, उसका खर्चा लेगा, ठीक है, उसके चार्ज भी ज़्यादा होंगे, कि सैलरी भी ज़्यादा देना पड़ेगा। तो उन्होंने क्या सोचा कि भारतीयों को ही क्यों ना हम सिखा दें और भारतीयों से ही हम क्यों ना काम करवाएं। तो अठारह सौ सत्रह में उन्होंने हिंदू कॉलेज की स्थापना करी, जिसका मेन मोटिव था क्या था, अंग्रेजी शिक्षा का प्रसार करना, ठीक है, समझ में आता है। लॉर्ड मैकनल, ठीक है, लॉर्ड मैकनल आते हैं जिन्होंने भारतीयों को शिक्षा देने के लिए बहुत इच्छुक थे, ठीक है। लॉर्ड मैकनल वो क्या किया उन्होंने, भारतीयों को शिक्षा देने में बहुत इच्छुक थे, ठीक है, और उन्होंने आगे इसके लिए कदम बढ़ाया। अठारह सौ चौवन के अंदर में अठारह सौ चौवन के अंदर में चार्ल्स वुड आते हैं। चार्ल्स वुड की अंग्रेजी शिक्षा नीति आती है, ठीक है। चार्ल्स वुड क्या करते हैं, वो अपनी अलग से एक शिक्षा नीति लेकर आते हैं कि किस तरह से भारत के लोगों को हम शिक्षित कर सकते हैं उसको लेकर। जिसके बाद क्या होता है, चार्ल्स वुड ने क्या किया, अठारह सौ सत्तावन में कलकत्ता, मद्रास और मुंबई के अंदर में विश्वविद्यालय की स्थापना की गई, यूनिवर्सिटीज़ की स्थापना की गई कलकत्ता, मद्रास, मुंबई में। किसके द्वारा? तो चार्ल्स वुड के द्वारा, क्योंकि चार्ल्स वुड ने नई शिक्षा नीति लेकर आए थे। ठीक है, समझ में आता है। आगे मैं बात करूं तो नई औपनिवेशिक जो शिक्षा नीति थी उसको यहाँ पे लागू किया अठारह सौ सत्तावन के बाद में, औपनिवेशिक नीति जिसमें अंग्रेजी सरकार को अच्छा दिखाने की कोशिश की गई। यहाँ पे थोड़ा सा मैं टॉपिक को रोक कर आगे मैं कुछ चीज़ें बताना चाहूँगा। जैसे देखोगे भारत के लोगों के मन में आज के समय में बहुत सारा हिंदू और मुस्लिम के आ, मुद्दे चल रहे हैं, ठीक है, तो लोग कभी भी सोशल पर्सपेक्टिव से नहीं देखते कि समाज के अंदर में क्या है और समाज के अनुसार क्या सही है क्या गलत है, वो नहीं देखते। लोग क्या है, बस बोलते हैं। आप कई बार देखोगे कई सारे मुस्लिम ऐसे मिलेंगे जो वो अपने धर्म के खिलाफ बोल रहे हैं, भले ही वो सही हों। कई बार हिंदू ऐसे मिलेंगे जो, पर लोग, मुझे क्या लगता है कि लोग अपने सोशल पर्सपेक्टिव को नहीं देखते कि समाज के अनुसार क्या सही है, ठीक है, वो चीज़ें। उसकी कारण क्या है, तो जो हमारी सरकार रही है, पिछली सरकार रही है या जो भी की सरकार है, उन्होंने शिक्षा नीति के ऊपर कभी वर्क ही नहीं किया, ठीक है, शिक्षा के ऊपर में वर्क ही नहीं किया। जिस तरह का चल रहा था उसी हिसाब से चलने दिया। अंग्रेजों ने हमें शिक्षा सिखाया, ठीक है, कि अंग्रेजों की जो शिक्षा नीति थी उसके अंदर में फूट डालो राज करो वाली नीति थी कि लोगों के अंदर में पहले से ही माइंड सेट कर दो कि अंग्रेज तुम्हारे लिए हितकारी हैं, ठीक है, हितकारी है मतलब वो तुम्हारे लिए काम अच्छा कर रहे हैं। तो जो लोग पढ़े लिखे थे ज़्यादा वो कभी भी अंग्रेजों के विरुद्ध में उतरे ही नहीं सही से, ठीक है। जो गरीब थे जिन्होंने नहीं पता चला वो उतरे, ठीक है, वो मरे, बाकी सब ऐसे जिंदा रहे, ठीक है, समझ में आता है वो चीज़ें। तो वहाँ पे जो हमारी पिछली सरकार थी ना, उन्होंने कुछ इस तरह की शिक्षा नीति बनाई कि बाकी लोगों के मन में वो सेट हो गया कि भैया ये चीज़ें ऐसे है ही नहीं, ठीक है। आप अगर बुक पढ़ोगे ना तो इस्लाम धर्म को वहाँ पे इस तरह से दिखा दिया गया है, ठीक है, मतलब इस्लाम धर्म की मैं बात नहीं कर रहा, मैं मतलब जो अंपायर्स थे, ठीक है, अगर भारतीय राज व्यवस्था की अगर बात करते हैं तो वहाँ पे इस तरह से दिखा दिया कि बाकी कोई राज व्यवस्था में पढ़ने के लिए मिलता ही नहीं है, जबकि सभी को पार्ट्स बनाने चाहिए थे। तो वो चीज़ें हैं। यहाँ पे शिक्षा व्यवस्था ने हमारी नीतियाँ, जो हम सोच है ना, वो चेंज कर दी है, तो उसको बदलने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, ठीक है। तो इन्हों अंग्रेजों ने भी इसी के ऊपर जोर दिया, ठीक है। अब देखो उन्होंने औपनिवेशकारी नीति उनकी थी। औपनिवेशकारी नीति में क्या होता है कि दूसरे राज्य पे अपना गुलाम बनाना, गुलाम बनाकर अपने हिसाब से रेगुलेट करना। तो उन्होंने रेगुलेट करने के लिए कई तरह के चीज़ें हमारे ऊपर लागू करी, जिसमें राजसभा व्यवस्था था, धन निकासी जैसी चीज़ें थी, ठीक है, और भी बहुत तरह की चीज़ें उन्होंने हमारे ऊपर किया, ठीक है। अब उसको उन्होंने सही ठहराने के लिए क्या किया, ठीक है, कॉलेजेस की स्थापना करी। कॉलेज के अंदर में औपनिवेशिक कार्य जो थे, औपनिवेशिक जो व्यवस्था थी उनकी, उसको हितकारी बताते हुए लोगों को पढ़ाया। अब आज के जो हमारे बच्चे हैं, ठीक है, अगर वो ये चीज़ें पढ़ेंगे तो कल होकर वो वही बनेंगे, ठीक है, सम, समझ रहे हो। आज जो आप अपने बच्चों के अंदर में मन में डाल दोगे ना कि ऐसा है ऐसा ऐसा है, ठीक है, तो वो कल होकर ना कहीं ना कहीं एक दो परसेंट उसके अंदर में वो चीज़ें रहेंगी ही रहेंगी और वो इम्पैक्ट करती है, ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पर ये चीज़ें देखने के लिए मिलती हैं।
आगे मैं बात करूं दोस्तों तो इनकी जो शिक्षा नीति थी उसके अंदर में औपनिवेशिककारी शिक्षा नीति को लागू किया गया। सरकारी नौकरी के योग्य बनाया गया लोगों को कि जिससे उनको सरकारी नौकरी मिल सके। पर यहाँ पे बात खत्म नहीं होती है। यहाँ पे क्या होता है कि जो भी प्रतिष्ठित पद थे, जो इंपॉर्टेंट पद थे, उन पर भारतीय लोगों को नहीं दिया गया, भारतीय लोगों को नहीं बैठाया गया, ठीक है। समान अधिकार देने से इनकार किया गया, ठीक है। देसी भाषाओं, इन सब ये दो चीज़ें होने लगी ना कि मतलब उनको प्रतिष्ठित पदों पे नहीं अपॉइंट किया जा रहा था, समान अधिकार नहीं दिया जा रहा था। तो उसके बाद अब भारतीयों ने क्या किया कि ठीक है, अंग्रेजी शिक्षा का विरोध करते हुए देसी भाषाओं का प्रसार करना शुरू किया, ठीक है। जो देसी लैंग्वेज थी, हिंदी, इंग्लिश, उर्दू जो भी था, उसका प्रसार करना शुरू किया। एकतावादी मूल्यों की खोज में लग गए लोग। एकतावादी किस तरह से लोगों को इकट्ठा किया जा सके, एकता लाया जा सके, उसकी खोज में लग गए, ठीक है। ब्रिटिश शासन के खिलाफ भारतीय जनमत इकट्ठा होने लगा, ठीक है। धीरे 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 लोग इकट्ठे होने लगे और उनको ब्रिटिश सरकार की आलोचना करने के लिए लोग नाटक, जो नाटक होते थे, नुक्कड़ नाटक होते थे, गीत होते थे, कहानियां होती थी, ठीक है, उसके अंदर में ब्रिटिश सरकार की आलोचना की जाने लगी, जिससे लोगों के जन जागृति तक पहुंचाया जाए। आज के समय में क्या होता है, किसी सरकार की बुराई करनी है, टीवी पे बैठ के दस घंटे डिबेट के अंदर में बोल दिए, पांच बार में ऐड चला दिए, अच्छा ही बतानी है ऐड चला दिए, ये होता था। पर पहले के टाइम में क्या होता था, लोक नाटक जो नुक्कड़ नाटक होते थे उसके अंदर में कहानियों के अनुसार बताया जाता था कि किस तरह से ये सरकार खराब है, किस तरह से ये सरकार अच्छी है, ठीक है। गीतों के जरिए गीत गाए जाते थे, उसके जरिए, कहानियों के जरिए, ठीक है, किस्सों के जरिए, शायरी के जरिए सरकार की बड़ाई की जाती थी। इस तरीके से लोगों के मन में वो चीज़ें बैठती थी, ठीक है, समझ में आता है। तो ये बौद्धिक जागरण का यहाँ पे कार्य बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। जब लोगों के अंदर में शिक्षा आई, समझ में आया, तो उनको पता चला यार तो यार तो हमारा तो ये काट रहे हैं, काट रहे हैं, कहने का मतलब ये कि हमें बेवकूफ़ बना रहे, मूर्ख बना रहे, भाई हमें पढ़ा लिखा दिया, अब कह रहे कि इंपॉर्टेंट पद पे हमें नौकरी नहीं देंगे, हमारी भाषा का इंपॉर्टेंस नहीं दे रहे, हमारी कंट्री की इज्जत नहीं कर रहे, हमारे घर घर से धन निकाल के ले जा रहे। तब उसके बाद यहाँ पे बौद्धिक जागरण स्टार्ट होता है, ठीक है, समझ में आता है। अगला टॉपिक आ जाता है हमारा प्रांतीय राजनीतिक संगठन। अब प्रांतीय राजनीतिक संगठन मतलब क्या कि छोटे छोटे संगठन बनना शुरू हुआ क्षेत्रीय आधार पर, जिसमें प्रमुख संगठन की अगर हमें बात करूं तो कई सारे आते हैं, पर यहाँ पे स्टार्टिंग से हम बात करते हैं। दादा भाई नौरोजी और रमेश चंद्र, ठीक है, प्रमुख आलोचक के तौर पे जाने गए अंग्रेजों के, ठीक है। इनके द्वारा अठारह सौ इक्यावन में ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन की स्थापना की गई कलकत्ता में, ठीक है। जितने भी एसोसिएशन बने या जितने भी संगठन बने, उनका मेन मोटिव क्या था, भारत के राष्ट्रवाद को जागृत करना, लोगों को तक पहुंचाना, ठीक है। तो अठारह सौ इक्यावन के अंदर में दादा भाई नौरोजी और रमेश चंद्र द्वारा ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन की स्थापना की गई, ठीक है, ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन, ठीक है, जिसका मुख्य कारण क्या था, क, का, मतलब पर्पस क्या था, तो लोगों तक जनजागृति पहुंचाना, राष्ट्रवाद को पहुंचाना, ठीक है। और दादा भाई नौरोजी और जो रमेश चंद्र थे वो प्रमुख आलोचक के तौर पे जाने गए ब्रिटिश सरकार के।
अठारह में, ठीक है, अठारह में बॉम्बे एसोसिएशन की स्थापना की गई मुंबई के अंदर में, जिसका मेन पर्पस क्या था कि ब्रिटिश पार्लियामेंट के अंदर में भारतीयों के हितों की रक्षा के लिए अपील करना। जो इंग्लैंड का पार्लियामेंट है उसके अंदर में भारत के लोगों की हित जो है उसके लिए आवाज़ उठाना, ये मेन पर्पस रखा गया। अठारह में, ठीक है, मद्रास नेटिव चेन्नई में स्थापना की गई, मद्रास नेटिव की स्थापना अठारह में की गई चेन्नई के अंदर में, ठीक है। उसके बाद इंडियन लीग आता है, ठीक है, इंडियन लीग, ठीक है, इंडियन लीग आ जाता है। और राष्ट्रीय एकता विकास आ, आ गया, जिसका मतलब इंडियन लीग का मेन मेन पर्पस क्या था कि राष्ट्रीय एकता हो और विकास हो, ये इसका मेन एजेंडा रखा गया। अठारह में, अठारह आते आते क्या होता है कि इंडियन एसोसिएशन की स्थापना की जाती है, किसके द्वारा, तो सुरेंद्र नाथ बनर्जी के द्वारा इंडियन एसोसिएशन की स्थापना की जाती है। आगे चल के बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की स्थापना की जाती है, जिसका और कई सारे इसके साथ में सार्वजनिक सभाओं की स्थापना की जाती है। जो भी सार्वजनिक सभाएं बनाई गई या फिर बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन बनाया गया, इसका मेन पर्पस क्या था कि संसद के अंदर में भारतीय लोगों का भी प्रतिनिधित्व हो, इसकी मांग के लिए इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। तो प्रांतीय राजनीतिक संगठन आपको समझ में आ जाता है। अगला मैं बात करूं तो ब्रिटिश प्रशासनिक कार्रवाई कार्रवाई के बारे में हम बात करेंगे कि ब्रिटिश सरकार के द्वारा क्या कार्रवाई की गई, ठीक है, प्रशासनिक कार्रवाई किस तरह की की गई। तो देखो, उससे पहले लोगों के अंदर में जान जागृति आई कैसे, तो मैंने बताया नुक्कड़ नाटक ये सारी चीज़ें चलती थी। पर उससे पहले क्या था कि भारत के कुछ पत्रिकाएं थी, मैगजीन थी या फिर न्यूज़पेपर था, जिसमें आता है अमृत बाजार पत्रिका, ठीक है, केसरी, ट्रिब्यून, ठीक है, तो इस तरह की तीन चार पत्रिकाएं थी और भी बहुत सारी थी। ये क्या करती थी, लोगों को शिक्षित करने का कार्य करती थी, ठीक है, लोगों को शिक्षित करने का कार्य कर रही थी। और शिक्षित करने का किस तरह का, कि जिसमें लोग अपने राजनीतिक अधिकारों को जान सकें, अंग्रेज किस तरह उनके साथ बुरा कर रहा है उसको जान सके, ठीक है, अंग्रेजों द्वारा जो नीति थी उसका बेनिफिट कैसे उठा सके उसको जान सके। तो ये काम करती थी और लोग इससे जागृत होते थे, लोग इसका वेट करते थे कि कब आएगा, मैं पढ़ूंगा और मैं जानूंगा, इस तरह से चीजें होती थी, ठीक है। तो अंग्रेजों ने सबसे पहले क्या किया कि जो भी अंग्रेजी सरकार के विरुद्ध प्रचार प्रसार था उसको रोकने का प्रयास किया, ठीक है, जो भी अंग्रेजी सरकार के विरुद्ध प्रचार प्रसार हो रहा था उसको रोकने का प्रयास किया गया, ठीक है। वायसराय लिटन, लिटन वायसराय लिटन आते हैं। वायसराय लिटन के द्वारा 1878 में, ठीक है, आर्म्स एक्ट को लागू किया गया। आर्म्स एक्ट के थ्रू क्या हुआ कि जो भी भारतीय थे उनको बिना लाइसेंस के हथियार रखने पर पाबंदी लगा दी गई, पर यूरोपियंस के साथ में ऐसा नहीं किया गया, जो ब्रिटेन्स के थे उनके साथ में ऐसा नहीं किया गया। तो वायसराय लिटन के द्वारा 1878 में आर्म्स एक्ट लागू किया गया। उसके बाद क्या होता है कि भारतीयों को हथियार रखने के ऊपर में पाबंदी लगा जाती है। वायसराय लाई रियन आते हैं, लाई रियन करके आते हैं, रियन, ठीक है, ये बहुत भारतीयों के पक्षधर के तौर पे देखे गए। वायसराय लाई रियन जो थे उन्होंने क्या किया, प्रेस एक्ट को हटाया, ठीक है, जैसे कि जो भारतीय प्रेस एक्ट था क्या, तो प्रेस एक्ट के अंदर में क्या था कि जो भी भारत के पत्रिकाएं थी, जो न्यू मैगजीन्स थी, वो जो ब्रिटेन सरकार के खिलाफ लिखती थी उनके ऊपर पाबंदी लगा दी गई थी। तो जो वायसराय लाए रियन आते हैं वो सबसे पहले प्रेस एक्ट को हटा देते हैं, ठीक है, जिससे वो भारतीय लिख सके। और इससे क्या हुआ, जो भारत के जो शिक्षित वर्ग था वो उससे काफ़ी संतुष्ट होने का प्रयास किया, उनको संतुष्ट करने का प्रयास किया लॉर्ड रियन ने, ठीक है। उसके बाद क्या होता है कि इन्होंने भारतीयों की जो आयु थी उसको बढ़ाने की मांग करी, किसके अंदर में, तो लोकसभा लोक सेवा परीक्षा आयोग के अंदर में, जो यूपीएससी का Exam होता है लोक सेवा का, उसके अंदर में भारतीयों की आयु को बढ़ाने का मांग किया गया, ठीक है। और भारतीयों की जो भागीदारी थी उसके अंदर में उसको बढ़ाने की मांग की गई, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ पे देखने के लिए मिलता है लॉर्ड रियन के द्वारा में, ठीक है। पर 1870 से 1880 के बीच में, 1870 से 1880 के बीच में आ, क्या होता है कि जितने भी वायसराय भारत के अंदर वर्क कर रहे होते हैं उनके द्वारा भारतीय साम्राज्य के ऊपर में ब्रिटिश नियंत्रण को मजबूत करने की नीति लगाई लागू की गई, जिससे उनको मजबूत किया जा सके, उनको अपने कंट्रोल में रखा जाए, ये चीज़ें लागू की गई, ठीक है। तो इस तरीके से ये पूरा चीज़ें चलता है दोस्तों, समझ में आता है। अब अगला हम टॉपिक जो हमारा आने वाला है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। आज का जो कांग्रेस है इसकी हम बात करेंगे। ऐसे तो कांग्रेस बहुत ज़्यादा बिखर चुका अभी, ठीक है, पर पहले भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कैसी हुई इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक क्वेश्चन है कि आपको ये बताना है कि पहला भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था, ठीक है, पहला भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था, ये आपको कमेंट करके बताना है। अब देखो, जो कांग्रेस का जो मतलब कांग्रेस की कॉन्सेप्ट था किसने लाया, तो कांग्रेस का जो कॉन्सेप्ट है यहाँ पे ह्यूम को माना जाता है कि इनके द्वारा, ठीक है, ए ओ ह्यूम करके आते हैं, ठीक है, ए ओ ह्यूम, ठीक है, इन्हों इनका नाम आता है कि इन्होंने कांग्रेस का कॉन्सेप्ट अंग्रेजों के सामने लाया था, ठीक है, इन्होंने प्रेरणा दी कि इस तरह की चीज़ें कर सकते हैं, हम कांग्रेस को स्थापना कर सकते हैं। कांग्रेस की स्थापना की गई थी कलकत्ता के अंदर में दिसंबर, ठीक है, दिसंबर अठारह सौ पिचासी में, अठारह सौ पिचासी में। उसके बाद में क्या होता है, मुंबई, पूना, कोलकाता, मद्रास जैसे बड़े बड़े शहरों से बहत्तर सेवेंटी टू प्रतिनिधियों को इसके अंदर में शामिल किया गया था, ठीक है। इसमें मतलब दिसंबर में इसकी स्थापना हुई थी अठारह सौ पिचासी में। कलकत्ता, मुंबई, पूना, मद्रास जैसे बड़े बड़े शहरों से शिक्षित वर्ग, जो शिक्षित लोग थे उनको इसके अंदर में पार्टिसिपेट करने के लिए बुलाया गया, उनको इसका सदस्य एक तरह से बनाया गया कि आप इसको नेतृत्व कीजिए, इनको आगे लीजिए। आपको कमेंट करके बताना है कि पहला जो अध्यक्ष था कौन था कांग्रेस का, ये आपको बताना है, ठीक है। और इसका ये रखा गया मोटिव कि हर एक वर्ष इसका अधिवेशन होगा, ठीक है, जिसके अंदर में लोग के जो मुद्दे होंगे वो यहाँ पे उठाए जाएंगे और इसके द्वारा कांग्रेस के द्वारा ही सरकार के सामने रखा जाएगा कि ये मुद्दे लोगों के हैं। तो स्टार्टिंग में किस तरह के मुद्दों पे जोर दिया गया, तो क्रांति और प्रांतीय जो संघ थे उनमें सुधार की बात के ऊपर जोर दिया गया।
ठीक है, भारतीयों को अधिक शक्ति प्रदान करने के ऊपर में जोर दिया गया। ठीक है, प्रशासनिक पदों पर भारतीकरण, जो भी प्रशासनिक पद है उसके अंदर में भारतीयों को अपॉइंट किया जाए उसके ऊपर में जोर दिया गया। न्यायिक सुधार के ऊपर में जोर दिया गया, इस तरह के चीज़ें पे जोर दी गई। ठीक है, तो ये कांग्रेस यहाँ पे स्थापना होती है। पर अंग्रेजों का मेन मोटिव क्या था कांग्रेस की स्थापना करने का? तो अंग्रेज क्या चाहते थे कि भाई देखो, हर एक अलग अलग जगह पे अठारह से पहले पहले हर एक अलग अलग जगह पे कम से कम पचासों अलग अलग संगठन बन चुके थे और सब अलग अलग जगह से विद्रोह कर रहे थे। तो अंग्रेजों ने सोचा कि ऐसे ऐसे करके यार मैं किस किस से डील करूंगा, आज ये दिल्ली वाले को मनाया तो कल बिहार वाला जग गया, बिहार वाले को मनाया तो बंगाल वाला जग गया विद्रोह करने के लिए, तो ऐसे पचासों को कितने बार मैं मनाता रहूँगा। तो अंग्रेजों ने सोचा कि क्यों ना एक हम ऐसा संगठन बना दें, ठीक है, जो सभी के लिए, किसी का भी हो किसी का भी, तो इम्पोर्टेंट मेन ये है, तो ये वाला बंदा इसको आके बताएगा, इस वाले के अंदर में आवाज़ उठाएगा, ये इसके अंदर में उठा तो ये आगे हमसे बात करेगा। ठीक है, और पूरा जो कॉन्सेप्ट था ना ये अंग्रेजों का ही था। ठीक है, और इसी के थ्रू हमने आज़ादी ली। सबसे बड़ी बात ये थी कि सोचो जिसका लाठी उसी की भैंस, ऐसा नहीं रहा, ठीक है, जिसका लाठी उसकी भैंस बिल्कुल नहीं थी यहाँ पे। ठीक है, अंग्रेजों ने बनाया कांग्रेस को, ठीक है, उनको उन्होंने अपने हितों के लिए बनाया था, पर आगे चल के धीरे धीरे जो लोग आए उनकी जो विचारधारा थी उसको इम्पैक्ट करती है और पूरी तरह से कांग्रेस पे हावी होते हैं और कांग्रेस को सरकार के खिलाफ यहाँ पे यूज़ करते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे हम इतिहासकारों की बात करें तो इतिहासकारों वाला जो टॉपिक है इसको मैं छोड़ने की सोच रहा हूँ, क्योंकि मैंने इससे जो पीछे वाले चैप्टर्स करवाए थे उसके अंदर में भारतीय इतिहासकारों का मैंने जिक्र किया था, जिसमें काफ़ी सारे इतिहासकार जैसे बिपिन चंद्र हो गए, ठीक है, जॉन आर मैकन हो गए, ठीक है, सी ए बैली हो गई, ठीक है, अनिल सील हो गए, इन सब के विचारधाराओं को मैंने कहा था, बताया था। ठीक है, तो यहाँ पे अलग अलग विचारकों ने कांग्रेस के जो चीज़ें थी किस तरह से बनी, ठीक है, भारतीय जो राष्ट्रवाद था वो किस तरह से आगे बढ़ा, वो यहाँ पे ये बात करता है। ठीक है, सिंपल सा ये चीज़ें यहाँ पे रहती हैं। तो यहाँ पे आपको ये वाला टॉपिक खुद भी पढ़ना है, थोड़ा सा आइडिया मिलेगा आपको, नॉर्मल ज़्यादा कुछ है नहीं इसके अंदर में। ठीक है, ये चीज़ें इसके अंदर में दोस्तों एक लास्ट जो तीन क्वेश्चन है यहाँ पे आपके तीन क्वेश्चन है इसमें। ठीक है, तीन क्वेश्चन कौन कौन से हैं? तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे आता है कि भारतीय राष्ट्रवाद का उदय में बुद्धिजीवी बुद्धिजीवी वर्ग की भूमिका क्या थी। तो बुद्धिजीवी वर्ग होता क्या है? ठीक है, तो बुद्धिजीवी वर्ग जो पढ़े लिखे जो एजुकेटेड जो पूरा वर्ग था, क्लास था, उसका भारतीय राष्ट्रवाद में किस तरह की भूमिका थी वो बताना है। ठीक है, तो जैसे एजुकेशन सिस्टम आया तो उन्होंने उसको रेगुलेट करना शुरू किया, उनको अब उनको अच्छा बुरा समझ में आने लगा कि ये गलत है ये अच्छा है, उसके बाद वो सारी चीज़ें वहाँ पे देखने के लिए मिलती है। तो एजुकेटेड वर्ग का बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पे दिखता है। आगे हम बात करते हैं कि क्या ब्रिटिश प्रशासनिक कार्रवाई, ठीक है, भारत में राष्ट्रवाद के उदय का मूल कारण रहा। तो यहाँ पे एक मतलब कौन वो चीज़ क्वेश्चन इस तरह का पूछ रहा है कि विचार वाला, विचाराधीन क्वेश्चन है, आपको अपने हिसाब से सोचकर बताना है या जो भी पढ़ा आपने उसके हिसाब से बताना है।
कि जो ब्रिटिश सरकार के द्वारा कार्रवाई की गई वो भारतीय राष्ट्रवाद का उदय का मेन कारण है। मुझे तो लगता है हाँ यही कारण था। तो आपको इसको कमेंट करके मतलब यहाँ पे इसका आंसर ये बताना है, जो मैंने पीछे बताया था उसको हिसाब से आपको लिखना है। लास्ट क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रवाद में विभिन्न इतिहासकारों पर चर्चा। तो इसके लिए मैं कहूँगा पीछे वाला थोड़ा सा लेसन पढ़ लीजिए, ये वाला लेसन पढ़ लीजिए, लास्ट के दो लेसन जो पीछे के दो लेसन थे ना, लेसन नंबर तीन और लेसन नंबर चार, उसको पढ़ोगे तो इस वाले का आंसर बहुत अच्छे से लिख पाओगे, ठीक है। तो वो पढ़ोगे तब मिलेगा आंसर इसका। तो फ्रेंड्स ये वाली वीडियो यहीं पर ख़त्म होती है। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएं, और मोस्ट इंपॉर्टेंट रिक्वेस्ट ये आप सभी स्टूडेंट से कि अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है, ठीक है, आपको वीडियो समझ में आ रही है, तो यार सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि बहुत कम व्यूज़ होते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। दो बच्चे देखें फिर भी मैं खुश हूँ, पर दो बच्चे जो देखें कम से कम उसका रिस्पॉन्स करें कि हाँ वीडियो अच्छी लगी, वीडियो समझ में नहीं आई, ठीक है, वीडियो यहाँ पे अच्छी थी, यहाँ पे अच्छी नहीं थी, ये चीज़ समझ में आया, ये चीज़ समझ में नहीं आया, जिससे हमें भी पता चलता है कि अच्छा ये वाला हमारा पॉइंट वीक है तो हम इसके ऊपर वर्क करें, इसको स्ट्रॉन्ग करें, ठीक है। तो वो चीज़ें सजेशन ज़रूर दे कमेंट करके, ठीक है। और जो भी आपके दोस्त हैं जो MA History में करने के लिए इंटरेस्टेड है उनको ज़रूर एक बार शेयर करें चैनल का लिंक, जिससे वो भी हमें सब्सक्राइब कर सकें। तो friends thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.